Hey my dear stars, welcome back to my YouTube channel that is starseed 999 Divine Healer. I hope guys आप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे, साथ ही साथ पॉजिटिव अफर्मेशंस भी आप लोग देते रहोगे। तो जैसे कि आपने थंबनेल में देखा है, आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि कौन से विघ्न आपके जीवन से चले जाएँगे, हट जाएँगे, क्योंकि गणेश जी का गणेश जी का पर्व शुरू है, बप्पा का आगमन हो चुका है। तो इसी मौके इसी मौके पर गणेश जी जो है ये विघ्न हरने का काम करते हैं, विघ्न हर्ता कहते हैं। एंड इसी के तहत आज हम रीडिंग देखने वाले हैं कि कौन से विघ्न आपके जीवन से हटेंगे बप्पा के नाम से, ठीक है, या ईश्वर के नाम से, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो गाइस, ठीक है। सो यहाँ पर मैं पाइल्स क्रिएट करूँगी, ठीक है, साथ ही साथ कुछ Zodiac साइंस भी रखने वाले हूँ सो that आपको ना ईजी रहे पाइल चूज करने के लिए, ठीक है। सो कौन से विघ्न आपके लाइफ से हटेंगे ये हम विस्तार से देखने वाले हैं। एंड पाइल नंबर वन रहेगा आपके लिए, वो है देखिए वुमन होल्डिंग अ हार्ट, ये पाइल वन रहेगा। पाइल नंबर टू रहेगा, वो है door to personal healing and happiness, right. तो ये पाइल नंबर टू रहेगा। अभी मैं Zodiac साइंस ले रही हूँ आपके लिए सो that आपको कंफ्यूजन ना हो पाइल्स चूज करने के लिए। जिनको Zodiac साइंस नहीं पता है, जाहिर सी बात है आप अपने कार्ड के हिसाब से रीडिंग को चेकआउट करें जो आपकी इंट्यूशन बताती हैं। गाइस आपको कंफ्यूज नहीं होना है, रिलैक्स होके रीडिंग को सुनिए, ठीक है। पाइल नंबर वन के लिए रहेगा fire sign, okay. Pile number two के लिए रहेगा earth sign, that is Taurus होगा Capricorn. Pile number one Aries Leo sagittarius, Taurus होगा कैप्रिकॉर्न, पाइल नंबर टू है। और दो साइंस बचे हैं यहाँ पर, दो एलिमेंट्स बचे हैं, तो वहाँ पर है पाइल नंबर वन के लिए रहेगा water sign, that is Cancer Pisces Scorpio, pile one रहेगा। एंड लास्ट वाला बचा है वो है एयर साइन, जो कि है Gemini Libra Aquarius, right, Gemini Libra Aquarius. तो आपके Zodiac साइंस के हिसाब से चूज करिए या फिर कार्ड के हिसाब से आपको पाइल को चूज करना है, रिलैक्स वे से चूज करिए एंड रीडिंग को चेकआउट करिए कि कौन से विघ्न आपके जीवन से हटेंगे बप्पा के आगमन से आने वाले समय के लिए। तो let's begin with pile number one people, जो कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड पर है। Hey my dear stars, pile one people, तो अगर आपने ये वाले Zodiac साइंस को पिक किए हैं जो कि है fire sign plus water sign, Aries Leo Sagittarius Cancer Pisces Scorpio, और अगर आपने pick a card चूज किया है वुमन होल्डिंग अ हार्ट का, तो कहीं ना कहीं ये पाइल नंबर वन है। And welcome and welcome on your reading guys. So pile number one, कहीं ना कहीं ना आपकी मुझे एनर्जी ऐसी फील हो रही है कि कुछ चीज़ें आप लोगों के लाइफ में एंड हो चुकी हैं एंड आप वहाँ पर नई शुरुआत चाहते हो, न्यू बिगनिंग चाहते हो आपकी बड़ी विश के लिए, आपकी बड़ी तमन्ना के लिए, ठीक है। ये कुछ सिचुएशन मुझे दिखाई पड़ रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे ये भी मैसेज मिल रहा है गाइस कि हो सकता है कि आप लोग ना आ, कुछ बड़ा करना चाहते हो अपने लाइफ में एंड वहाँ पर हो सकता है कि काफ़ी विघ्न है आपकी ज़िंदगी में, ठीक है, काफ़ी ऑब्स्टिकल्स हो सकते हैं, विघ्न हो सकते हैं कि जहाँ पर ना वो चीज़ें आप मीट नहीं कर पा रहे हो या फिर ना वो चीज़ें आपके जीवन में आ नहीं रही हैं, बाधाएं आपके जीवन में बहुत ज़्यादा है, आपके मोटिव के लिए हो सकता है, आपके ड्रीम के लिए हो सकता है, आपके विश के लिए हो सकता है, ठीक है। तो ये सिचुएशन मुझे पाइल वन की मिल रही है। यस, ये सिचुएशन ऐसी है कि जहाँ पर ना आपने उस चीज़ को काफ़ी दिल से लगा हुआ है, ओके, लगाया हुआ है गाइस, ठीक है। ये वुमन होल्डिंग का हार्ट है, that means ना ऐसे सिचुएशन हो सकता है कि जो आपसे काफ़ी दिल से जुड़ा हुआ है एंड इसी सिचुएशन के लिए हो सकता है पाइल वन के काफ़ी विघ्न है, काफ़ी बाधाएं हैं कि वो सिचुएशन अभी तक मीट नहीं हो रहा है या फिर ना एंड हो चुका है या फिर एंड होने के कतार में हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए। एंड इसके लिए हो सकता है कि आप लोग ना एक नई शुरुआत चाहते हो, न्यू बिगनिंग चाहते हो पाइल वन, ठीक है। तो ये ये कहीं ना कहीं साइकिक लेवल की एनर्जी है जो मैं आपको बता रही हूँ। तो अभी हम देखते हैं गाइस कि कौन से विघ्न आपके जीवन में हटने वाले हैं, कैसे हटेंगे वो भी हम यहाँ पे विस्तार से देखेंगे, लेकिन स्पेसिफिकली हम टारगेट करेंगे कि कौन से विघ्न आपके जीवन से हटेंगे, ठीक है। तो मैं ओरेकल से यहाँ पर निकाल चुकी हूँ, तो आपके लिए ओरेकल कार्ड रहेगा वो है ओके Divine healing रहेगा। Honour your sensitivity, retreat to recharge and heal, your light can support others. Okay, so कहीं ना कहीं लिटरली यहाँ पर यूनिवर्स या एंजल्स सबको बता रहे हैं, ये ग्रीन कलर का कार्ड है guys. Okay, so divine healing आपके जीवन में है। जैसे कि हमारे रीडिंग का टॉपिक है कि आपके जीवन से कौन से विघ्न हटेंगे, तो ये विघ्न हटेंगे, that's why आपके लिए Divine healing का मैसेज निकला हुआ है पहली चीज़, ठीक है, कि आपको ना बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। आपके लाइफ में जो भी एंड हो चुका है या एंड होने के कतार में है तो जाने दीजिए, रिलीज करिए। आपको अपनी तरफ ध्यान देना है, अपनी हीलिंग की तरफ ध्यान देना है, आपके हार्ट चक्रा की तरफ ध्यान देना है, क्योंकि वाकई में आपके जीवन में Divine healing है, यूनिवर्सल हीलिंग है, बप्पा की हीलिंग है, ठीक है। जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो गाइस, वो आपको हील करते हैं। एंड इसी के तहत हो सकता है पाइल वन कि अभी भी आप लोग उम्मीद कर रहे हो, आशा बना के रख रहे हो कि आपके जीवन में चीज़ें अच्छी होंगी, बेहतर होंगी, ठीक है। जाहिर सी बात है आपके जीवन में चीज़ें बेहतर होंगी एंड ना वाकई में आपके जीवन में ना लॉट ऑफ जो बाधाएं, विघ्न है वो हटेंगे, ठीक है, हटेंगे। एंड कहीं ना कहीं ना एक मैं कहूँ तो डिवाइन लाइट आपके जीवन में आएगा, डिवाइन लाइट। ओके, ब्लेसिंग्स देखिए यहाँ पे ना इस एंजल के पीछे एक सर्कल है, ठीक है, एंजल के पीछे एक सर्कल है, मतलब ना भले ही आपके लाइफ में बाधाएँ, मुश्किल है, विघ्न है, लेकिन फिर भी ना एंजल्स आपको पीछे से गार्ड करते हैं, आपको हीलिंग देते हैं, आपको प्रोटेक्टेड रखते हैं। तो आपको ना अकेला नहीं समझना है, आपके पावर को आपको समझना है। Retreat to recharge and heal, ठीक है। लॉट ऑफ Obstacles है आपके जीवन में, लॉट ऑफ सिचुएशन से आप लोग गुजरे हो। पाइल नंबर वन जिन्होंने भी फाइव प्लस वाटर साइन का कार्ड आपने चूज किया है, लॉट ऑफ इमोशंस फैक्टर्स भी आपके जीवन में थे कि जहाँ पर ना कि जहाँ पर ना आप बोल नहीं पाते थे। अभी भी हो सकता है पाइल वन की ना आप लोग बोल नहीं पाते हो, काफ़ी सेंसिटिव लोग हो आप, काइंड हार्टेड लोग हो, एंड इसी के चलते हो सकता है कि लोगों ने आपके लाइफ में विघ्न डाले हैं, विघ्न पैदा करे हैं, आपको लूटा हुआ है, आपको छला हुआ है, ठीक है। कार्ड्स में भी हम लोग देखते हैं कि क्या विघ्न है, लेकिन फिर भी ना ये एक कार्ड मुझे बता रहा है आपकी एनर्जी को, ठीक है। तो अभी ओरेकल, इस ओरेकल कार्ड से देखते हैं आपके लिए क्या निकलता है। Broken arrow, okay, embrace the energy of peace again, okay, again peace का ही मैसेज निकला है, यहाँ पर हील का मैसेज निकला है, यहाँ पर पीस का मैसेज निकला है, ठीक है। ब्रोकन एरो मतलब ना कहीं ना कहीं आपके लाइफ में ना कुछ चीज़ें ब्रोकन हो चुकी हैं जो कि मैंने आपको कहा था। ये सपने हो सकते हैं, ड्रीम्स हो सकता है, आपका रिलेशनशिप हो सकता है, जॉब हो सकता है, प्रोफेशन हो सकता है, आपके हिसाब से आपको लेना है गाइस, ठीक है। नो डाउट ये ब्रोकन है, नो डाउट ये टूट चुका है, लेकिन इसमें से भी आपके लाइफ में ना एनर्जी पैदा करेंगे यूनिवर्स, इसमें से ही पॉजिटिविटी चीज़ें आपके जीवन में पैदा करेंगे यूनिवर्स, गॉड, गणेश भगवान, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो गाइस, ठीक है। क्योंकि आपके जीवन में पीस आए, क्योंकि आपके जीवन में ना तरक्की आए, या फिर आपके जीवन में ना लॉट ऑफ चीज़ें आए जिसके आप कामना कर रहे हो पाइल वन, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रख दे रही हूँ। अभी हम tarot कार्ड से देखते हैं, tarot कार्ड से देखते हैं कि क्या सिचुएशंस आपके लाइफ में है एंड uh, क्या विघ्न है आपके लाइफ में है, क्या Obstacles आपके लाइफ में है कि जिसके तहत वो आपके जीवन से हटेंगे, जिसके तहत बप्पा जो है आपके जीवन से हटाएँगे, ठीक है। तो पाइल नंबर वन के लिए क्या सिचुएशंस हैं, प्लीज़ गाइड करिए यहाँ पर। पाइल नंबर वन के लिए क्या सिचुएशंस हैं, पहले हम कार्ड्स निकाल लेते हैं। टू थ्री, ओके, ये भी आ रहा है तो मैं ले रही हूँ, ओके, देखते हैं फिर भी, ठीक है। पाइल नंबर वन आपके लिए पहले एनर्जी निकलती है, वो देखिए किंग ऑफ कप्स है, ओके, हम्म, उसके बाद देखते हैं सिक्स ऑफ सोर्ड्स है, ओके, एंड सेवन ऑफ पेंटिकल्स निकला है आपके लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये कार्ड मैं यहाँ रख देती हूँ, आई होप आपको दिख रहा है। या फोर ऑफ वॉन्ड्स हैं एंड देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स है, तो सिक्स ऑफ सोर्ड्स के नीचे फाइव ऑफ सोर्ड्स है, ओके। नाइन ऑफ वॉन्ड्स है एंड ये कार्ड निकल रहा था, आ रहा था एंड दैट्स वाई मैंने लिया है। देखते हैं वो क्या है। सेवन ऑफ कप्स है, ओके। यस, Pile 1, यहाँ पर बात करूँ ना गाइस कि लिटरली आपका ना, उम, कई बार दिल टूटा हुआ है एंड कई बार ना लोगों ने आपकी लाइफ में विघ्न पैदा करी है। ये आपकी गलती नहीं थी, हो सकता है कि आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाया है, आपके एक अच्छे नेचर का फ़ायदा उठाया है, ठीक है। ये विघ्न आपके दिल से छला गया है गाइस, ओके। दिल से, दिल से मतलब ना आपके, अ, इमोशन से खेला हुआ है एंड ना आपके इमोशंस को देखकर या फिर आपके अच्छे बर्ताव को देखकर ही लोगों ने आपको इस कदर लूटा हुआ है, इस कदर छला हुआ है कि जहाँ पर आप ना कंप्लीटली बिखर चुके हो, टूट चुके हो, ठीक है। देखिए यहाँ पे सिक्स ऑफ सोर्ड्स भी है, फाइव ऑफ सोर्ड्स भी है, दोनों भी ये मुझे दर्शा रहा है कि कहीं ना कहीं ना, उम, लोगों ने आपसे झूठ बोला है, जैसे कि मैंने कहा, एंड झूठ से ज़्यादा ना लोगों ने आपको रुलाया है पाइल वन, ठीक है। चाहे वो आपके प्रोफेशन में हो, चाहे वो आपके जॉब में हो, मनी के चलते हो, लोगों ने आप, आपसे मनी भी, पैसे भी लिए रहेंगे, ठीक है। एंड, uh, वापस करने से मना कर रहे हैं, मुकर रहे हैं। रिलेशनशिप में भी आपने धोखा खाया है, क्योंकि पहली जो एनर्जी निकली किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, दैट मीन्स रिलेशनशिप में धोखा खाया है, रिलेशनशिप में आपको चीट करा है, ठीक है। लंबे समय से हो सकता है गाइज कि आपकी उम्र यहाँ पर ज़्यादा भी ज़्यादा हो सकती है, कम हो सकती है, वो मैटर नहीं करता है, लेकिन कहीं ना कहीं पाइल नंबर वन ना यहाँ पर मुझे विघ्न आपके रिलेशनशिप में भी ज़्यादा दिख रहा है, आपके मैरिज में भी है, आपके, अ, मनी के चलते हैं, फिनांसेस के चलते हैं, आपके करियर के रिलेटेड है, ठीक है, कि लोगों ने आपको इस कदर, इस कदर लूटा है कि जहाँ पर ना आप सोचने पे मजबूर होते हो कि यार मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, बार बार मेरे लाइफ में विघ्न आते ही क्यों रहते हैं, क्यों मेरे साथ ऐसा छल कपट करते हैं लोग, क्योंकि आप ना इमोशंस, इमोशंस भरे हुए गाइस, ओके। आपका हार्ट बहुत ही अच्छा है, प्योर हार्टेड हो आप, एंड यही एक वजह है कि लोग आपका, अ, फ़ायदा उठाते, यही वजह है कि लोग आपकी लाइफ में विघ्न पैदा करवाते हैं, ठीक है। पहली चीज़ मुझे विघ्न दिख रही है आपके मैरिज में भी है, रिलेशनशिप में भी विघ्न दिख रहा है। साथ ही साथ मैंने जैसे कि कहा कि मनी के चलते हैं, घर के चलते विघ्न मुझे दिख रहे हैं कि ना कोई भी चीज़ जल्दी आसानी से, आसानी से आपको नहीं मिलती, जल्दी तो नहीं मिल रही वो तो मुझे दिख रहा है, लेकिन आसानी से नहीं मिलती है। वहाँ पर आपको ठोकर खानी पड़ती है, वहाँ पर आपको ना सिर पटकना पड़ता है एंड वो चीज़ करने पर भी वो चीज़ आपकी ज़िंदगी में आने से रही। एंड that's why यहाँ पर नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी मिल रही है कि कहीं ना कहीं ना आपका सिर्फ वेटिंग ही वेटिंग रहता है, आउटकम आपको मिलने से रहा पाइल वन। लेकिन अभी जैसे कि आपके लिए मैसेजेस निकले हैं, ओके, कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको बता रहे हैं कि आपके लाइफ में जो भी विघ्न है वो अभी ईश्वर की कृपा से, बप्पा की कृपा से हटने वाले हैं। पहली चीज़ आपके लाइफ का जो विघ्न हटेगा वो है किसी पर्सन को लेकर, क्योंकि यहाँ पर मुझे ना शादी के चलते कोई पर्सन आपकी तरफ आता हुआ दिख रहा है एंड ये लिटरली आएगा क्योंकि कहीं ना कहीं ना आप बहुत ज़्यादा बेहतर हो रहे हो या फिर ऑलरेडी आप बेहतर हो चुके हो, क्योंकि यहाँ पर ना हीलिंग की एनर्जी निकली है, जो, जो कि मैंने कहा था आपको कि आप ना लिटरली आपके आसपास Divine Healing मौजूद है, एंजल्स आपको गार्ड करते हैं, यूनिवर्स आपको गार्ड करते हैं, ताकि आपके, अ, आपका जो डिज़र्व है ना, आप, आप जिस चीज़ को डिज़र्व करते हो, चाहे वो पर्सन हो, चाहे वो शादी हो, चाहे वो प्रस्ताव हो, ठीक है, तो डिज़र्व करते हो ना, वही चीज़ आपके लिए यूनिवर्स ओपन करेंगे, वो डोर आपके लिए ओपन हो जाएगा पाइल वन, ठीक है। सो पहला डोर मुझे आपके लिए ओपन होता हुआ दिख रहा है, वो एक पर्सन के लिए हो सकता है, जॉब के लिए हो सकता है, आपके पोजीशन के लिए हो सकता है, मैरिज के लिए हो सकता है, ठीक है, रिलेशनशिप के लिए हो सकता है, कि जहाँ पर ना आप लोग लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हो पाइल वन। ये किंग ऑफ कप्स ना ये मच्योर्ड एनर्जी को बताता है, that means लंबा समय आपका वेटिंग पीरियड है किसी पर्सन के लिए, रिलेशनशिप के लिए, मैरिज के लिए, एंड यही विघ्न आपका मुझे पहली चीज़ जो है वो हटता हुआ दिख रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं ना अभी आप स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हो गाइस। स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी मतलब ना कहीं ना कहीं एक ना मुकाम रहेगा कि हाँ ठहराव रहेगा, कि वो ठहराव जब आएगा ना तो बार बार आना जाना नहीं रहेगा। तो वो ठहराव मुझे आपके जीवन में आता हुआ दिख रहा है कि जहाँ पर आप अपने मंजिल को पालोगे, आप अपने स्पेसिफिक गोल को पालोगे एंड आपका इंतज़ार जो है वो ख़त्म होता दिख रहा है किसी पर्सन को लेकर, पहली चीज़। दूसरी चीज़ मुझे दिख रही है कि मेंटली आप काफ़ी स्ट्रांग बनते हो मुझे दिख रहे हो, ठीक है। सी, जब हमारे लाइफ में विघ्न रहते हैं तो ना हम काफ़ी डिप्रेस्ड हो जाते हैं ना, हार्ट ब्रोकन हो जाता है, या फिर ना हम सिचुएशन से मूव ऑन करने की कोशिश करने लगते हैं, या फिर ना कम्प्लीटली हम गिव अप कर देते हैं, लोगों से गिव अप करते हैं, अकेले में रहते हैं, आइसोलेशन में रहते हैं। तो कहीं ना कहीं पाइल वन ना मेंटल ट्रॉमा है। ये जो एक मानसिक स्थिति है ना वो मुझे बेहतर होते हुए दिख रही है एंड मानसिक स्थिति से ना, अ, बाहर निकलते हुए मुझे दिख रहे हो, जो कि आपके लाइफ का विघ्न हो सकता है पाइल वन, ठीक है। जो आपके लाइफ में झूठे लोग थे, जो कि मैंने आपको बताया कि झूठे लोग थे, छलावा टाइप के लोग थे, तो वो कहीं ना कहीं आपके लाइफ से मुझे जाते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि ना आप अपने लाइफ में काफ़ी ग्रो करने वाले हो आगे जाके, ठीक है। जब ये लाइफ के विघ्न हटेंगे ना तो जाहिर है कि आप अपने लाइफ में काफ़ी ग्रोथ देखोगे एंड जब आप ग्रोथ देखोगे तो जाहिर सी बात है ये लोग भी आपसे जीवन, आपके जीवन से हटने लगेंगे जिन्होंने आपके लाइफ में विघ्न डाला हुआ है।
वाकई में आपके लाइफ के में आपके आसपास ऐसे लोग हैं कि जिन्होंने आपको ना काम बिगाड़ा है पाइल वन। एंड ये लोग कहीं ना कहीं आपसे जलते हैं, अभी भी जलते हैं गाइस। तो कहीं ना कहीं ना वो लोग भी आपके जीवन से हटने वाले हैं जो कि आपके लाइफ में विघ्न उन्होंने डाले हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, कहीं ना कहीं ना आप लोग इन पर मात करने वाले हो पाइल वन। एंड अभी आप परवाह नहीं करोगे कि ये मेरे बारे में क्या सोचता है, क्या रहेगा, क्योंकि आपके साथ एंजल्स, एंजल्स हैं, आपके साथ एंजल्स की प्रोटेक्शन है। एंड that's why यहाँ पर ना ब्रोकन एरो का कार्ड निकला है, ठीक है। नो डाउट आपके लाइफ, आपके लाइफ में जो ये पावर ब्रोकन है या फिर मानसिक स्थिति जो है ये ब्रोकन है, आपका हार्ट ब्रोकन है, फिर भी ना यहाँ पर आपके जीवन में पीस यूनिवर्स डालेंगे, क्योंकि ये विघ्न आपके जीवन से हटने वाले हैं पाइल वन, ठीक है। तीसरी चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है इसकी सबसे इंपॉर्टेंट विघ्न आपके लाइफ का जो है ये वेटिंग पीरियड है। वेटिंग, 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 चाहे वो मनी के लिए वेटिंग हो, प्रोफेशन के लिए वेटिंग हो, इन्वेस्टमेंट के लिए वेटिंग हो, ठीक है, आपके करियर गोल्स के लिए वेटिंग हो, तो जहाँ पर आप वेट कर रहे हो ना, वो विघ्न आपका खत्म मुझे होता हुआ दिख रहा है आने वाले समय के लिए। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं ना मैंने कहा कि बप्पा का आगमन हो चुका है, विघ्नहर्ता, विघ्नहर्ता का आगमन हो चुका है। एंड that's why ना अभी आपका जो वेटिंग पीरियड है वो किसी भी मामले को लेकर हो सकता है गाइस। वो वेटिंग पीरियड यहाँ पर मुझे खत्म होता हुआ दिख रहा है। एंड आप कहीं ना कहीं ना अपने मंजिल की तरफ जाओगे, अपने मंजिल के करीब हो, करीब एक कदम दूर हो आप लोग पाइल नंबर वन, कि जहाँ पर ना लॉट ऑफ चीज़ें आपके लिए वेट कर रही हैं। एंड मैंने कहा था ये कार्ड निकल रहा था, ठीक है, लॉट ऑफ चीज़ें हैं, तो ये हो सकता है आपके डिज़ायर के लिए है, मैंने जैसे कि कहा आपके ऊंचे मुकाम के लिए है, आपके सपने, आपके जो भी सपने रहेंगे ना, उस सपने के लिए आपका कहीं ना कहीं जो विघ्न रहेगा या फिर जो वेटिंग पीरियड रहेगा वो मुझे खत्म होता हुआ दिख रहा है। एंड अपन, आप अपने सपने की तरफ जा रहे हो, अपने ड्रीम की तरफ जा रहे हो, अपने पैशन की तरफ आप लोग जा रहे हो गाइस, ठीक है। जहाँ पर आपका ड्रीम हो सकता है, ये ड्रीम पर्सन है, ड्रीम प्रोफेशन है, आपका ब्यूटी है, कॉन्टेस्ट है, ब्यूटी कॉन्टेस्ट हो सकता है, या फिर आपका बिजनेस हो सकता है, राइट। कि लॉट ऑफ अपने सपने संजो के रखे, एक एक कप में अपने संजो के रखे, तो वो जो सपने हैं कहीं ना कहीं साकार होंगे बप्पा के आगमन से, कहीं ना कहीं साकार होंगे ईश्वरी कृपा से, ठीक है। जब ये विघ्न हटेंगे तो जाहिर सी बात है जब आपका वेटिंग पीरियड खत्म होगा, जब आपके लाइफ के विघ्न हटेंगे, तो आपके लाइफ के जो भी सपने हैं, जो भी डिजायर्स हैं, वो पूरे होकर ही रहेंगे। यहाँ पर कोई संदेह नहीं है पाइल नंबर वन, ठीक है। यहाँ पर ना मेजॉरिटी अगर मैं बात करूँ तो कब तक आ, आपके लाइफ के जो ये विघ्न खत्म होंगे, तो मुझे दिख रहा है कि कुछ व्यूअर्स के लिए हो सकता है कि ऑलरेडी आप उस स्टेज में हो कि जहाँ पर आपके लाइफ के जो विघ्न है वो धीरे धीरे हट रहे हैं, कुछ व्यूअर्स के लिए है। नहीं है तो यहाँ पर मुझे टाइमिंग दिख रहा है सेवन वीक्स, सेवन मंथ्स या सेवन डेज में भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए। सेवन मुझे यहाँ पर ट्रिगर हो रहा है कि जहाँ पर आपके लाइफ के विघ्न जो है ये धीरे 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 करके ख़त्म हो जाएंगे एंड आप अपने गोल की तरफ जा पाओगे या फिर अपने गोल को मीट कर लोगे कि जहाँ पर आपका सपना है, जहाँ पर आपका डिजायर है पाइल वन, ठीक है। देखिए यहाँ पर किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है एंड आखिर का जो कार्ड है यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स की एनर्जी है। दैट मीन्स आप अपने गोल्स की तरफ जा रहे हो, अपने मुकाम की तरफ जा रहे हो कि जहाँ पर विघ्न आपके जीवन से हट जाएँगे पाइल वन, ठीक है। Bottom of the deck queen of cups है, तो जाहिर सी बात है आप अपने स्पेसिफिक पर्सन को लोगे, आप अपने हमसफर को लोगे एंड आपका ना एक मैं कहूँ तो एनर्जीज है ना पाइल नंबर वन, वो कहीं ना कहीं बैलेंस होगी। Masculine energy and feminine energy है जो ये बैलेंस होगी जब आपके लाइफ के जो विघ्न हटेंगे तब, ठीक है। तो यहाँ से ना कुछ एक कार्ड लूँगी पाइल नंबर वन आपके लिए कि देखते हैं आपके लिए गाइडेंस क्या निकलता है krishna की तरफ से पाइल वन के लिए। आपके लाइफ में भले ही विघ्न है, जैसे कि मैंने कहा पाइल वन, फिर भी ना आप ना आ, अंदर से काफ़ी हील होते हो। मतलब ना नो डाउट आपकी लाइफ में मुश्किलात है, लेकिन आपका एक एनर्जी ऐसे है या फिर एंजल्स ने आपको इस कदर आ, बनाया है या फिर इस कदर आपको आ, ढाला हुआ है ना पाइल वन कि इस इस कदर आपको प्रोटेक्शन में रखते हैं ना कि कहीं ना कहीं ना आप अंदर से हील हो जाते हो पाइल वन, ठीक है। दुख दर्द है, दुख दर्द है या फिर ना इमोशंस आपका काफ़ी होता है, दिल आपका टूटा है जैसे कि मैंने कहा, लेकिन ना फिर भी आप लोग ना अंदर से हील होते हो पाइल वन, ये आप में एक खासियत है, ठीक है पाइल वन। हाँ, एंड ना कहीं ना कहीं हो सकता है कि आप इमोशंस को दिखाते नहीं है, जाहिर नहीं करते हो, ठीक है। तो जहाँ पर आपको बात करना है आप कर सकते हो गाइस, क्योंकि ना यहाँ पर हो सकता है कि आप लोग किसी से बात करने में कतराते हो, आपके इमोशंस एक्सप्रेस करने में कतराते हो, तो थोड़ी सी हिचकिचाहट है तो आप इमोशंस जाहिर कर सकते हो जिस पर आपका भरोसा है, फिर जिस पर आप भरोसा कर सकते हो पाइल वन, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपके लाइफ के विघ्न जब हटेंगे तो आप अपने स्टेबिलिटी की तरफ जाओगे, अपने एक, एक सच्चे मुकाम की तरफ जाओगे कि जहाँ पर चीज़ें स्टेबल ही रहेगी पाइल वन, ठीक है। देखिए डिवोशन का मैसेज है, ओके। तो डिवोशन आपको यही बता रहा है कि आपका जो भी यहाँ पर साधना है, भक्ति है, ओके, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो उनकी साधना आपको करनी ही करनी है, ठीक है। नो डाउट आपके लाइफ में प्रॉब्लम्स है, विघ्न है, लेकिन आपके डिवोशन को आपको छोड़ना नहीं है, नहीं है, आपके भक्ति को आपको छोड़ना नहीं है, आपके साधना को आपको छोड़ना नहीं है पाइल वन, ठीक है। आपके जीवन में ग्रोथ लाना ये ईश्वर का काम है, ये यूनिवर्स का काम है, ये भगवान का काम है, या फिर ये बप्पा का काम है गाइस, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके जीवन में ना लॉट ऑफ रौनक आएगी, ग्रोथ आएगी एंड ना एक Divine Healing दे, जैसे कि मैंने कहा कि Divine Healing आपके आसपास है, यहाँ पर भी सर्कल है, यहाँ पर भी सर्कल है गाइस, ठीक है। जितना आप यूनिवर्स से डिवोटेड रहते हो, यूनिवर्स के वचन पर भरोसा करते हो, जाहिर सी बात है आपकी लाइफ की जो विघ्न है वो हटने ही हटने हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है, इसमें कोई दो राय नहीं है पाइल वन पीपल, ठीक है। ऑलरेडी आप लोग डिवोटेड हो तो कहीं ना कहीं डिवोटेड हो एंड दैट्स वाई ये मैसेज आपके लिए निकला है पाइल वन, राइट? तो ये पाइल वन ये थी आपके लिए रीडिंग कि कौन से विघ्न आपके लिए हटेंगे एंड जाहिर तौर पर ये हटने वाले हैं। आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आपको सिर्फ यूनिवर्स पे भरोसा रखना है, गॉड पे भरोसा रखना है, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो पाइल वन। एंड इसी के साथ मैं रीडिंग एंड करती हूँ। Thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all. Hey my dear stars, pile two people, अगर आपने ये वाले Zodiac साइंस को पिक किया है जो कि है earth plus air sign, Taurus होगा कैप्रिकॉर्न, लिब्रा, एक्वेरियस, और अगर आपने डोर टू पर्सनल हीलिंग का कार्ड चूज किया है, पिक किया है, सो ये पाइल नंबर टू है and welcome on your reading. तो आज की जो रीडिंग रहेगी ऑल अबाउट कौन से विघ्न आपके जीवन से हटने वाले हैं, कौन से ऑब्स्टेकल के जीवन से हटने वाले हैं, कैसे हटेंगे यहाँ पर हम विस्तार से देखने वाले हैं। आपके विघ्न क्या है वो भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। लेकिन पाइल नंबर टू पीपल ना, आपकी एनर्जी मुझे ऐसी दिख रही है गाइस कि काफ़ी आप लोग स्टेबल मुझे दिख रहे हो, काफ़ी माइंडसेट से स्ट्रांग मुझे दिख रहे हो, ठीक है। मेंटली आप लोग काफ़ी मुझे स्ट्रांग दिख रहे हो। जाहिर सी बात है यहाँ पर हम थोड़े से कार्ड से भी देखेंगे कि आपकी एनर्जी क्या है। लेकिन पाइल नंबर टू यहाँ पर ना आप लोग मुझे काफ़ी, मैंने कहा ना कि लॉट ऑफ सिचुएशंस आप लोग गुजरे हो एंड इसी के चलते आप लोग ना काफ़ी स्ट्रॉन्ग, स्टेबल, बोल्ड बन चुके हो, किसी से डरने वाले नहीं हो या फिर ना किसी से अभी डरते नहीं हो, चाहे वो आपके लाइफ में बुरे फेज हो, अच्छे फेज हो, आप लोग ना मेंटली काफ़ी स्ट्रांग मुझे यहाँ पर दिख रहे हो गाइस, ठीक है। साथ ही साथ कुछ व्यूअर्स हो सकते हैं कि आप लोग रिजर्व भी बन चुके हो, रिजर्व, ठीक है। रिजर्व इन द सेंस ना कि आपने एक दायरा बना लिया है, एक ऐसा दीवार आपने खड़ा खड़ा कर लिया है कि जहाँ पर आपके कुछ कायदे कानून हो सकते हैं, कुछ रिजर्वेंस हो सकता है, ठीक है। मतलब ना आप उन्हीं लोगों को इनवाइट करते हो अपने लाइफ में कि जहाँ पर आप ना उन पे भरोसा करते हो गाइस, ठीक है। ऐरे गैरों को आप लोग इनवाइट नहीं करते हो। इस कदर मुझे एनर्जी पाइल नंबर टू की मिल रही है क्योंकि आपके लाइफ में ऑब्स्टिकल्स है पाइल नंबर टू, ठीक है। ऑब्स्टिकल्स के चलते ही मुझे दिख रहा है कि आप ना काफ़ी स्ट्रांग बन चुके हैं, बोल्ड बन चुके हो, लेकिन अभी भी आपके लाइफ में ऑब्स्टिकल्स है, ठीक है, आसपास है। एंड दैट्स हो सकता है गाइस कि आप लोगों ने ना एक दायरा बना लिया, एक गेट बना लिया है एंड एक कंफर्ट जोन में आप लोग हो, मुझे ऐसा दिख रहा है पाइल नंबर टू, ठीक है। लेट्स सी यहाँ पर हम देखते हैं पाइल नंबर टू के लिए क्या निकलते हैं, एनर्जीज आपके लिए क्या बता रहे हैं पाइल नंबर टू। रिलैक्स वे से आपको रीडिंग को सुनना है गाइस, ठीक है, चाहे आपकी Zodiac साइन हो या ना हो, आ, हो सके तो पाइल वन भी आप चेक कर सकते हो, कोई बात नहीं है इसमें, ठीक है। तो पाइल नंबर टू के लिए एनर्जी निकलती है पहले, वो हम देखते हैं। Okay, ancestor spirits, connect your your lineage, a family wound और pattern can be healed now. Okay, yes, यहाँ पर एंसेस्टर्स का कार्ड है, एंसेस्टर स्पिरिट्स का कार्ड है, वाइल्ड ईगल का कार्ड है।
तो पाइल नंबर टू मुझे कहीं ना कहीं ये मैसेजेस मिल रहे हैं कि आप लोग ऑलरेडी अपने एंसेस्टर्स के छत्रो छाया में हो, ठीक है? आपके जो एंसेस्टर्स रहेंगे, कहीं ना कहीं आपको प्रोटेक्ट करते हैं गार्ड करते हैं। एंड ना यहाँ पर देखिए फेदर है यहाँ पर, ठीक है? फेदर्स है साइड में, अगर आपको दिख रहा है, ठीक है? फेदर्स है तो कहीं ना कहीं ना एंजल्स की भी प्रोटेक्शन हो सकती है, यहाँ पर भी फेदर्स है तो एंजल्स एंजल्स की भी प्रोटेक्शन हो सकती है। गार्जियन एंजल आपको प्रोटेक्ट करते हैं पाइल नंबर टू। एंड यहाँ पर ना आपको गाइडेंस दिया जा रहा है कि कनेक्ट your lineage. हो सकता है गाइस कि ना आपके स्पिरिट गाइड्स, आपके एंजल्स आपको बताने की कोशिश करते हैं, बट ना हो सकता है कि आप लोग ना कनेक्शन महसूस नहीं करते हो या फिर ना उनसे कनेक्ट नहीं कर पाते हो या फिर ना आपको ज़रिया नहीं पता है कि उनसे कनेक्ट कैसे करा जाए, ठीक है? कहीं ना कहीं ना यहाँ पर यस एंसेस्टर्स आपको बता रहे हैं कि आपके लाइफ के जो भी वुंड रहेंगे, जो भी आपके एंसेस्टर के पैटर्न रहेंगे, karmic पैटर्न्स रहेंगे, वो कहीं ना कहीं धीरे धीरे हटेंगे। क्योंकि ना मुझे दिख रहा है गाइस कि इन इन्हीं एंसेस्ट्रल पैटर्न की वजह से हो सकता है कि आपके लाइफ के ना वुंड्स हैं। ये वुंड्स आपके नहीं है गाइस, ठीक है? ये जो जख्म है ये आपसे नहीं है, ये काफ़ी पुराने हैं, ये आपके एंसेस्टर्स के ज़माने से है, आपके दादा परदादा के ज़माने से हैं कि जो विघ्न है ना, जो ऑब्स्टिकल्स है वो अभी भी आपके लाइफ में आ रहे हैं, ठीक है? आ, मतलब ना पीढ़ी दर पीढ़ी आपके लाइफ में आ रहे हैं। एंड that's why आपके लिए मैसेज निकला है कि एंसेस्ट्रल वुंड्स है, तो आपको बताया जा रहा है कि कनेक्ट your lineage, जो भी आपके एंसेस्ट्रल पूजा रहेगा या फिर जो भी रहेगा ना, आपको उनको निभाना है, करना है। एंड तभी जाके आप देखोगे कि आपकी लाइफ के जो वुंड है, जो भी पैटर्न्स है, जो भी ऑब्स्टिकल्स हैं, वो धीरे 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 हटने लगेंगे, ठीक है? ऑलरेडी अगर आप कर रहे हो तो वेल एंड गुड है, आप देखोगे कि आप ना धीरे धीरे अपने ऑब्स्टिकल से बाहर निकलते जाओगे, पाइल नंबर टू, ठीक है? लेकिन यहाँ पर कुछ संकेत आपको देते हैं, स्पेसिफिकली फेदर्स आपको दिखते हैं, ब्लैक फेदर्स हो, ग्रे हो, वाइट हो, ब्राउन हो, ठीक है, ब्लू हो, तो इस तरीके से आपको फेदर्स दिखते हैं गाइस। तो कुछ ना कुछ यहाँ पर साइंस एंड सिंक्रोनिसिटीज आपको दिखती रहेंगी, आपके एंसेस्टर्स के कुछ ना कुछ चीज़ें आपको ना ड्रीम्स के ज़रिए बताते रहेंगे आपको, ओके, कि आपको कनेक्ट होना है, आपको उनके उनके कुछ रिचुअल्स करने हैं, ओके। तो ये कुछ मैसेजेस में टू के मिल रहे हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं हर लोगों के लिए होगा इस, लेकिन ये general reading है तो आपको ना गाइडेंस के तौर पर ही लेना है पाइल टू, ठीक है। यस, तो चलिए देखते हैं और मैसेज देखते हैं आपके लिए। या देखिए फायर गार्जियन निकला है, ignite your passions, okay. Again guardian का ही मैसेज निकला है, जो कि मैंने कहा था एंजल गार्जियन, ठीक है। तो आपके ये फायर गार्जियन हो सकते हैं गाइस, कि जहाँ पर ना आपके पैशन को लेकर यहाँ पर कुछ विघ्न हो सकते हैं, राइट। तो पैशन हो सकता है आपका कुछ एक अलग करना है रहेगा आपको, राइट। तो कहीं ना कहीं ना आपको गार्डियन एंजल बोल रहे हैं कि आपके लाइफ, आपके लाइफ की जो भी विघ्न एंड ऑब्स्टिकल्स है ना, कहीं ना कहीं फायर गार्डियन ने ये बैलेंस करने की ठान ली है, ठीक है। देखिए यहाँ पर ना दो हाथ यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वो बैलेंस हो जाएगा। उन्होंने बेड़ा लिया है कि आपके लाइफ के जो भी विघ्न है वो उनकी तरफ से वो हटाएँगे या फिर उनकी तरफ से वो कोशिश करेंगे कि आपके लाइफ के जो विघ्न है हटाए जाए या फिर आपके जीवन से वो विघ्न है जो वो निकाले जाए, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पाइल नंबर टू के लिए एंजल्स के ही मैसेजेस निकले हैं आपके लिए, ठीक है। Fire guardian and white white eagle ancestor, ठीक है। तो यहाँ पर एंजल्स की भी मौजूदगी है, जिसकी भी मौजूदगी है, साथ ही साथ ना आपके एंसेस्टर्स की भी मौजूदगी है आपके लाइफ के विघ्न के लिए, ऑब्स्टिकल्स के लिए, कि ना उन्होंने बेड़ा लिया हुआ है गाइस, कि आपको टेंशन नहीं लेना है कि आपके लाइफ में ये विघ्न है, विघ्न है, ठीक है। मैंने जैसे कि कहा कि आप लोग ना अपने आप को प्रोटेक्टेड रख रहे हो, या फिर ना हो सकता है कि कुछ वर्ड्स के लिए आपको पता है कि आपके जो भी एंसेस्टर्स है, जो भी एंजल्स है, आपको प्रोटेक्ट करते हैं, गार्ड करते हैं, ठीक है। एंड इसी के चलते हो सकता है गाइस कि आपने ना अपने ओरा को प्रोटेक्टेड रखा है, अपने लाइफ को प्रोटेक्टेड रखा है, ठीक है। सी प्रोटेक्शन के जरिए कुछ भी हो सकता है पाइल नंबर टू। लेकिन कहीं ना कहीं ना आप ना बहुत ही सक्षम बन चुके हो, बन चुके हो, वाइज बन चुके हो कि ना जो सही है वही आप ना जीवन में अपनाएँगे या फिर जो सही है वही आप निर्णय लोगे। इस कदर एक पावर में मुझे आप दिख रहे हो pile number two people. Okay, let's see guys आपके लिए मैसेजेस क्या निकलते हैं, आपके लाइफ के विघ्न क्या है एंड कैसे हटेंगे वो भी हम चेकआउट करते हैं पाइल नंबर टू आपके लिए। लेट्स सी। सो पहली एनर्जी आपके लिए निकलती है गाइस, वो है या नाइट ऑफ वॉन्ड्स है। ओके, फायर एनर्जी मैंने कहा था। ओके, फायर यहाँ पर है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पर है। तो जाहिर सी बात है आपकी लाइफ के जो विघ्न रहेंगे वो आपके डिजायर के लिए है, आपके विश के लिए है, आपके गोल्स के लिए है, ठीक है, आपके पॉजिटिविटी के लिए है, आपके श्रम के लिए है, मेहनत के लिए है, क्योंकि वॉन्ड्स की एनर्जी ना ये मेहनत को दिखाता है, श्रम को दिखाता है। एंड वहाँ पर ही हो सकता है गाइस की लॉट ऑफ ऑब्स्टिकल्स है। देखिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पर, ओके। उसके बाद है यहाँ पर एम्परर की एनर्जी, अगेन फायर एनर्जी, ठीक है। नो डाउट यहाँ पर आपकी zodiac signs earth plus air sign के है, लेकिन आपके लाइफ में ना एनर्जी कम कम है या फिर मैं कहूँ तो उत्साह कम है गाइस, ठीक है, कि लॉट ऑफ आपका एक ना मेहनत आप करे जा रहे हैं लेकिन उसका आउटकम आपको नहीं मिल रहा है। एंड दैट्स वाई कभी कभी आप लोग फ्रस्ट्रेट भी होते हो pile number two. And that's why मैंने कहा कि आप अपने कंफर्ट जोन में हो अभी, तो आपको कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए कहा जा रहा है गाइस अभी, ओके अभी। तो लेट्स सी, यहाँ सिक्स ऑफ सोर्ड्स है, ओके, हम्म यहाँ पर एक तो पाइल वन के पीपल है, या फिर आपको पाइल वन सुनने के लिए कहा जा रहा है, हो सकता है वहाँ से भी आपके लिए कुछ मैसेजेस मिले, ठीक है? क्योंकि पाइल वन में भी सिक्स ऑफ़ सोर्ड्स की एनर्जी थी, देखिए यहाँ पर डेविल की एनर्जी निकली है, या लॉट ऑफ़ विघ्न है पाइल नंबर टू आपकी लाइफ में, ठीक है? विघ्न इन द सेंस ना बड़े पैमाने पे हो सकते हैं, क्योंकि ना पाइल नंबर वन के लिए एक भी मेजर अरकाना नहीं था, पाइल टू के लिए दो मेजर अरकाना निकले हैं, वो है एम्परर की एनर्जी एंड डेविल की एनर्जी, ठीक है? या देखिए सेवन ऑफ़ कप्स अगेन यहाँ पर पाइल नंबर वन के लिए भी सेवन ऑफ़ कप्स ही निकला था, आपकी रीडिंग में तो निकला ही निकला है, ओके। पाइल नंबर टू यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ गाइस कि आपके लाइफ में ना विघ्न से ज़्यादा ना मुझे डार्क एनर्जीज दिख रही है, डार्क एनर्जीज, ओके। मैं घबरा नहीं रही हूँ गाइस, आपको आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है कि डार्क एनर्जीज है मतलब ब्लैक मैजिक हो गया, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। डार्क एनर्जीज मतलब ना आ, कहीं ना कहीं ना वो जेलस लोग भी हो सकते हैं, ऑब्सेशन हो सकता है किसी चीज़ का, ठीक है, या फिर निगेटिव चीज़ों का घेरा हो सकता है, राइट। मैंने यहाँ पर कहा था कि आपको अपने रूट से कनेक्ट होना है, आपके एंसेस्टर्स से कनेक्ट होना है, क्योंकि जब हम एंसेस्टर्स के रिचुअल्स नहीं करते ना तो कहीं ना कहीं निगेटिव एनर्जीज का घेरा हमारे आसपास बनने लगता है गाइस, ठीक है। ये ऐसे लोग हैं, ऐसे एनर्जी वम्पायर्स है पाइल नंबर टू कि इन्होंने आपके लाइफ में इतना विघ्न पैदा किया है कि जहाँ पर आपकी लाइफ ना ये हिल चुके हैं या फिर तहस नहस हो चुकी है, ऐसे मैसेजेस मुझे मिल रहे हैं पाइल नंबर टू, ठीक है। ये आ, ये जो विघ्न है ना आपके जीवन के, जो डार्क एनर्जीज, मैं डार्क एनर्जीज ही कहूँगी यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि डेविल की एनर्जी कहीं ना कहीं ना ये हो सकता है गैस कि आपका किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा एडिक्शन है या फिर कोई पर्सन आपसे एडिक्शन में आ रहा है एंड इसके चलते हो सकता है गैस कि आप लोग ना काफ़ी बिखर चुके हो या फिर निगेटिव एनर्जीज को आपने खुद इनवाइट किया है, ये भी एनर्जी मुझे मिल रही है गाइस, ठीक है। तो ऑब्सेशन किसी भी चीज़ का हो सकता है, पर्सन का हो सकता है, करियर का हो सकता है, पैसे का हो सकता है, राइट। उसके साथ साथ ऑनलाइन हो सकता है, सोशल मीडिया हो सकता है, ओके। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ों की वजह से हो सकता है गाइस कि आपके लाइफ में जो आप टारगेट मीट करना चाहते हो ना वो मीट नहीं कर पा रहे हो, राइट। एंड आप सिर्फ फायर लेकर बैठे हो या फिर सिर्फ मशाल लेकर बैठे हो, लेकिन आप उस मंजिल की तरफ नहीं जा रहे हो जहाँ पर आपको जाना है, जहाँ पर आपको ना वो टारगेट मीट करना है पार्ट टू, ठीक है। एंड इसके चलते हो सकता है कि आप लोग ना टूट चुके हो कि यार मेरे लाइफ में ये विघ्न क्यों है, क्योंकि ना जाने अनजाने मुझे दिख रहा है गाइस कि ना इन विघ्नों को या फिर इन ऑब्स्टिकल्स ने आपने खुद इनवाइट किया है, ये आपके एनर्जी के चलते हो सकता है, एक ऑब्सेशन के चलते हो सकता है, जरिया कुछ भी हो सकता है गाइस, लेकिन ना ये ये कहीं ना कहीं विघ्न आपके जीवन में आपने खुद पैदा करी है गाइस, ठीक है। या कहीं ना कहीं ना हो सकता है कुछ वर्ड्स के लिए गाइस कि आप जो करियर पाथ में हो या फिर जिस भी करियर में हो सकते हो, प्रोफेशन में हो सकते हो, आप गोल्स हो सकता है, यूट्यूब चैनल हो सकता है, बिजनेस हो सकता है, राइट। तो वहाँ पर कहीं ना कहीं ना, या रिलेशनशिप भी हो सकता है कुछ व्यूअर्स के लिए, ठीक है। तो जो भी जेलस लोग हैं ना, ये कहीं ना कहीं आपके लाइफ में विघ्न पैदा करवाते हैं। एंड जब विघ्न आते हैं तो आप सोचने पे मजबूर होते हो कि यार मेरे साथ ये क्यों हो रहा है, एंड फिर आप उस बात से ना निकलने की सोचते हो या हटने की सोचते हो, रादर आप ना डीप में नहीं जाते हो कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मेरी कहाँ पर गलती है। कुछ व्यूअर्स को पता है कि ये चीज़ें हो रही हैं, एंड that's why अपना रूट कॉज ढूंढने की कोशिश करो कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, एंड that's why हो सकता है कि ये रीडिंग आपके लिए हेल्पफुल रहे पाइल नंबर टू। लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स को मुझे ऐसा दिख रहा है कि पता नहीं है कि एक्चुअल में आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, विघ्न क्यों हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर मुझे आपके लाइफ के जो विघ्न है, जो ऑब्स्टिकल्स है ना, मैंने कहा था ये दादा परदादा के टाइम से है, मतलब ना दादा परदादा को कोई जो कर्स मिला है, जो शाप मिला है, वो कहीं ना कहीं ना पीढ़ी दर पीढ़ी आपके जनरेशन में आ, आ चुका है, आपके वंश में आ चुका है पाइल नंबर टू, ठीक है। एंड इसी के चलते ये विघ्न आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, ये जो जो ऑब्स्टिकल्स हैं आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं पाइल नंबर टू, ठीक है। तो ये विघ्न मुझे स्पेसिफिकली सबसे इंपॉर्टेंट पहली चीज़ दिख रही है, वो आपके करियर गोल्स, एस्पिरेशन, आपका मोटिव हो सकता है कुछ करने का, फिनेंशियल लॉस मुझे दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। साथ ही साथ आपको एक ऊंचा मुकाम हासिल करना है, जॉब प्रोफेशन हो सकता है, आ, कोई पर्सन भी हो सकता है, स्पेसिफिक पर्सन हो सकता है, शादी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर door to personal healing and happiness का कार्ड है, दैट मीन्स ना कहीं ना कहीं आपके जीवन में ना वो डोर के आप वेट कर रहे हो, वो डोर का आप तलाश कर रहे हो कि जहाँ पर आपको पर्सनल हीलिंग मिले, खुशियाँ मिले, हैप्पीनेस मिले, रौनक आएगा आपके जीवन में, आपके लाइफ के जो भी मसले रहे फिनेंसेस के चलते, ओके, या फिर पर्सनल लाइफ के चलते वो हट जाए, इसके लिए आप लोग काफ़ी ट्राई कर रहे हो, कोशिश कर रहे हो, अपना दर बदर भटक भी रहे हो पाइल नंबर टू कि आ, आपको इसका आंसर मिला, जवाब मिला कि ऑब्स्टिकल्स आपके जीवन से कब जाएंगे पाइल टू, ठीक है। तो ये मसले मुझे दिख रहे हैं, लेकिन यहाँ जैसे कि बप्पा का आगमन हो चुका है, ईश्वर का यहाँ पर इंटरवेंशन है आपके जीवन में, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं मुझे कहीं ना कहीं आपको यूनिवर्स बता रहे हैं, एंजल्स बता रहे हैं कि आपका जो भी यहाँ पर विघ्न है, ठीक है, कहीं ना कहीं वो विघ्न है ना आपके गार्डियन एंजल ने बेड़ा ले लिया है, आपके एंसेस्टर्स ने भी बेड़ा, बेड़ा ले लिया है गाइस। एंड ये जो भी आपके परदादा के टाइम से जो भी विघ्न था, शाप था, वो कहीं ना कहीं आप देखो कि धीरे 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 हट रहा है, आप इस ऑब्सेशन से बाहर निकल रहे हो पाइल नंबर टू, ठीक है, बाहर निकल रहे हो, या फिर ना आप अपने मंजिल की तरफ जा रहे हो, अपने ना गोल्स की तरफ जा रहे हो, क्योंकि ना इस विघ्न को काटा है आपके एंसेस्टर्स ने, आपके अच्छे कर्मों ने, आपके अच्छे बर्ताव ने, आपके गुड डीड्स ने। क्योंकि हो सकता है कि आप लोग गुड डीड्स कर रहे हो, ठीक है, पक्षियों को खाना खिला रहे हो या ना छोटी से छोटी भी चीज़ आप कर रहे हो, तो वही चीज़ है कहीं ना कहीं आपके जीवन से जो भी जो भी निगेटिव एनर्जीज है, जो डार्क एनर्जीज है, वो कहीं ना कहीं धीरे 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 हटते हुए मुझे दिख रही है गाइस। ओके, धीरे धीरे जाएँगे क्योंकि ना ये बहुत ही रूट में जा चुका है गाइस। रूट है मतलब ना पहले से है, आप पूछ सकते हो आपके घर में, ये रूट में हो सकता है आपके, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये धीरे धीरे ऑब्स्टिकल्स जाएँगे। बस आपको यकीन रखना है, आपको पॉजिटिव रहना है कि आपके लाइफ से ये चीजें जा रही है ना, आपको ना कॉर्ड कट करना है। I am cutting the I am cutting the cords of dark energies, ठीक है। डार्क एनर्जीज या ऑब्सेशन या फिर जो भी निगेटिव एनर्जीज, आप, आप जिस भी एनर्जी में हो उसको आपको अफर्म करना है। I am cutting this this from my life, right. And आप देखोगे कि ये ऑब्स्टिकल्स आपके जीवन से हट रहे हैं। जाहिर सी बात है ऑब्स्टिकल्स हट रहे हैं, दैट्स व्हाई मैं टॉपिक लेकर आई हूँ गाइस, ठीक है। आपके लाइफ में जो भी एंसेस्ट्रल कर्मास थे, जो पूर्वजों के तरफ से कर्मास थे, वो कहीं ना कहीं आपके लाइफ से हटने वाले हैं। एंड आप जब हटेंगे ना, आप देखोगे कि आप अपने पावर में रहोगे, इस कदर पावर में रहोगे कि आप ना लिटरली सारी चीज़ें गेन करने लगोगे। एंड इस तरीके से गेन होगे कि आप अपने ना गद्दी की तरफ जाओगे, अपने सही मुकाम तक जाओगे, आप अपने सही मंजिल, मंजिल तक जाओगे, पाइल नंबर टू, ठीक है, कि जहाँ पर आपका ही राज होगा, आपका ही अधिकार होगा। एंड ये चीज़ें ना आपको आसानी से नहीं मिलेगा, आपके मेहनत से मिलेगी, आपको आपकी कोशिश से मिलेगी, तभी जाके आप एम्परर के एनर्जी में रहोगे आगे जाके, जब ये विघ्न आपके जीवन से हटे जाएँगे, पाइल नंबर टू, ठीक है। धीरे धीरे आप कहीं ना कहीं देखोगे ना कि आपका जो एक लो कॉन्फिडेंस था ना, वो भी बिल्डअप होने लगेगा, पाइल नंबर टू, ठीक है। जो निगेटिव एनर्जीज की वजह से आपका जो एक ना ओल्ड ट्रॉमा था या फिर जो कॉन्फिडेंस आपने खोया था ना, वो कॉन्फिडेंस भी आप बिल्ड करने लगोगे, क्योंकि कहीं ना कहीं ना आप लिटरली उस सिचुएशन की तरफ जाओगे कि जहाँ पर ना लॉट ऑफ चीज़ें आपका वेट करेगा, ओके, लॉट ऑफ ड्रीम आपका रहेगा, लॉट ऑफ ऑप्शंस आपकी तरफ रहेंगे, जो ऑप्शंस अब तक नहीं आ रहे थे आपके लिए इन निगेटिव एनर्जीज की वजह से हो सकता है, या फिर ना ओल्ड कर्स की वजह से हो सकता है कि ऑप्शंस नहीं आ रहे थे, बट जैसे ही ये ऑब्स्टिकल्स हटेंगे तो आप देखोगे कि आपकी तरफ लॉट ऑफ ऑप्शंस आ रहे हैं, लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज आपके दरवाजे पे आ रहे हैं कि जहाँ पर आप लिटरली इस पर गौर करने वाले हो, या फिर लिटरली आप लोग इस पर ना डिसाइड करने वाले कि मुझे कौन सा ऑप्शन चूज करना है, ना कि आप निगेटिव एनर्जीज की तरफ जाओगे या फिर ना कि आप ना निगेटिव एनर्जीज के बारे में सोचोगे, पाइल नंबर टू, ठीक है। यस, कहीं ना कहीं यह विघ्न ना गाइस किसी पर्सन को लेकर भी हो सकता है।
कि ये पर्सन हो सकता है कि टॉक्सिक कोई जॉब हो सकता है आपका, कि जहाँ पर ना लॉट ऑफ विघ्न ऑब्स्टिकल्स आप लोग देख रहे हो, टॉक्सिक पर्सन हो सकता है, टॉक्सिक रिलेशनशिप हो सकता है, तो वहाँ से भी मुझे आप लोग हटते हुए दिख रहे हो। एक ऑब्सेशन एनर्जी से मुझे आप लोग ना एक रिलीफ एनर्जी में आते हुए दिख रहे हो गाइस, कि जहाँ पर अपना खुद के डिसीजंस आप लेने वाले हो आगे जाके जब ये विघ्न हटे। एंड यहाँ पर ना आपको कंफर्ट जोन से भी, कंफर्ट जोन भी बनाने की ज़रूरत नहीं है, आपको रिजर्व भी बनने की ज़रूरत नहीं है गाइस, क्योंकि जब ये विघ्न हटेंगे ना, आप जाहिर सी बात है कि आप अपने पावर में रहोगे, आप, आप अपने एनर्जी में रहोगे कि जहाँ पर आप देखोगे कि सारे चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी। वो ग्रोथ हो गया, स्टेबिलिटी हो गई, सच्चा पर्सन हो गया, ड्रीम जॉब हो गया, ड्रीम मैरिज हो गया, राइट, ड्रीम प्रोफेशन हो गया, ट्रैवलिंग हो गया, तो कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी जब आप लिटरली, जब आप अपने ऑब्स्टिकल से बाहर निकलोगे, अपने विघ्न से बाहर निकलोगे। आप निकलने वाले हो गाइस, निकलने वाले हो। दैट्स हाउ यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, ठीक है। तो आप अपने ट्रू सेल्फ में रहोगे, ट्रू वर्जन में रहोगे, पाइल नंबर टू, ओके। यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक देखिए पेज ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, जाहिर सी बात है गाइस, ओके। देखिए यहाँ पे डेथ की एनर्जी है, तो जाहिर सी बात है सारी चीज़ें एंड होगी, खत्म हो गया आपके लिए, ये विघ्न आपके लिए खत्म होगा। एंड आप लिटरली ना नए नए वे से या फिर ना एक नए पावर में रहोगे, एक फ्रेश एनर्जी में रहोगे कि जहाँ पर ये सारी चीज़ें आपके दरमियान आएंगी, आपके पास आएंगी, आपके पावर के चलते, आपके अट्रैक्शन के चलते। पाइल नंबर टू, यहाँ पर नाइट ऑफ वॉन्ड्स है, यहाँ पर पेज ऑफ वॉन्ड्स है, तो आप अपने ना एक ट्रू वर्जन में आओगे, ट्रू वर्जन, गुड न्यूज़ का दौर आपके जीवन में रहेगा पाइल टू। जो गुड न्यूज़ अब तक आपको नहीं मिल रही थी इन ऑब्स्टिकल्स के वजह से, इन डार्क डार्क एनर्जीज के वजह से, कि जिन्होंने आपको जकड़ा हुआ था, जिन्होंने आपको बांध के रखा था, पाइल नंबर टू, राइट। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं एंड होगी, ऑब्स्टिकल्स आपके जीवन से हटने वाले हैं, टाटा बाय बाय होने वाले हैं, चाहे वो कोई पर्सन हो, चाहे वो सिचुएशन हो, चाहे वो आपका प्रोफेशन हो, जॉब हो, टॉक्सिक हो, जो भी हो गाइस, ठीक है। उससे आप बाहर निकलोगे ना, फ्रेश एनर्जी में रहोगे, जहाँ पर ये सारी चीज़ें आपकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी जब इस विघ्न से आप लोग बाहर निकलोगे पाइल टू, राइट। तो यहाँ पर अगर मैं टाइमिंग की बात करूँ, हो सकता है कुछ व्यूअर्स ना इस सिचुएशन से बाहर निकल रहे गाइस, कुछ कुछ व्यूअर्स रहेंगे कि आप ऑलरेडी पता लग चुका है एंड uh, हो सकता है कि आपने कुछ रिचुअल्स भी करे रहेंगे, ठीक है, या फिर अपने आप पर आपने काम किया है। मैंने अफर्मेशन आपको बताया है, हो सकता है आपने अपने आप पर काम किया, अपनी हीलिंग की तरफ अपने ध्यान ध्यान दिया है एंड आपके एंसेस्टर्स तो आपके साथ ही है, जो कि मैंने कहा था फायर गार्डियन आपके साथ है एंड दैट्स वाई ना आप इस एनर्जी से बाहर निकल रहे हो। एंड कहीं ना कहीं ना आपने, एंड मैंने इसके चलते ही कहा था कि आपने ना खुद को प्रोटेक्शन शील्ड में रखा हुआ है पाइल नंबर टू, ओके। आप अपने पावर को समझ चुके हो गाइस, राइट। अगर नहीं है तो यहाँ पर मुझे फोर मंथ्स का समय दिख रहा है या फिर नेक्स्ट ईयर अप्रैल का समय दिख रहा है, अप्रैल अप्रैल के बाद का समय दिख रहा है कि जहाँ पर आप अपने विघ्न से निजात पालोगे या फिर जहाँ पर आपके विघ्न जो है हटेंगे। क्योंकि ना यहाँ पर ना आ, मुझे दिख रहा है कि ऑलरेडी आप अपने पावर में हो, ऑलरेडी हो गाइज, नहीं है तो कहीं ना कहीं आ जाएगा। फोर मंथ्स या फिर नेक्स्ट ईयर अप्रैल का मुझे समय दिख रहा है पाइल नंबर टू के लिए। ओके, लेट्स सी गाइज, यहाँ पर आपके लिए एक ही कार्ड लूंगी मैं krishna से। देखिए सेम मैसेज निकला है, पाइल वन के लिए भी सेम था, आपके लिए भी सेम मैसेज निकला है गाइज। एंड दैट्स व्हाई मैंने कहा था हो सके तो पाइल वन भी चेकआउट करिए, क्योंकि पाइल वन में हो सकता है ये एनर्जीज ना कभी कभी इधर उधर जाती है गाइस, तो आप पाइल वन भी चेक कर सकते हो, क्योंकि लिए भी सेम krishna का मैसेज निकला था डिवोशन। डिवोशन बता रहा है कि किसी भी हालत में आपको यूनिवर्स के चरणों से हटना नहीं है, अपने डिवाइन के चरणों से हटना नहीं है। जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो गाइस, ठीक है, आपके ईश्वर के समीप आपको रहना है, डिवोशन में रहना है, भक्ति में रहना है, आ, उनकी साधना आपको करनी है, ठीक है, चाहे वो निगेटिव एनर्जीज हो, चाहे वो अच्छे दिन हो, चाहे वो बुरे दिन हो गाइस, ठीक है, आपके लाइफ के जो विघ्न है वो ज़रूर हटेंगे यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर आपको अपने डिवोशन में रहना है, आपके भक्ति में रहना है, मंत्र साधना में रहना है। एंड आप धीरे धीरे देखोगे ना कि आपके आसपास ना एक डिवाइन लाइट आती जाएगी। आपके एंसेस्टर्स के कर्मा तो हटेंगे ही हटेंगे, साथ ही साथ ना डिवाइन लाइट आपकी तरफ आएगी। एंड जहाँ पर ना आपके गार्जियन जो है ये आपके लाइफ में सारी चीज़ें बैलेंस कर देंगे पाइल टू। ये किस किसकी वजह से? आपके भक्ति की वजह से। एंड जो ग्रोथ आपके लाइफ में अभी मिसिंग थी ऑब्स्टिकल्स की वजह से, वो कहीं ना कहीं ग्रोथ आपके पास आने लगेंगे पाइल नंबर टू, ठीक है। तो आपको यूनिवर्स के चरण से हटना नहीं है, चाहे कोई भी सिचुएशन हो आपके लाइफ में, डरना तो बिल्कुल भी नहीं है गाइज, ठीक है। मैंने सिर्फ सिचुएशंस बताया है यहाँ पर, लेकिन डरना तो बिल्कुल भी नहीं है कि मेरे लाइफ में निगेटिव एनर्जीज है तो मैं क्या करूँ। कुछ नहीं होता है, सिर्फ भगवान का नाम लीजिए, भगवान का नाम जाप करिए, मंत्र साधना करिए, जिस भी शक्ति को आप लोग मानते हो पाइल नंबर टू। एंड आप देखोगे कि आप अपने ट्रू वर्जन में रहोगे पाइल टू, जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है। एंड इसी के चलते ही आपके जीवन का जो डोर है वो पर्सनल हीलिंग एंड हैप्पीनेस का जो डोर है वो आपकी आपके लिए खुल जाएगा पाइल टू, राइट। तो ये पाइल नंबर टू ये थी आपके लिए रीडिंग ऑब्स्टिकल्स के चलते। एंड आई होप गाइस आपसे रेजोनेट जरूर करा होगा। यस, मुझे कमेंट्स में बताना ना भूलिए, साथ ही साथ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for listening, bye bye, take care, God bless you and love you all.